clash of clans में आ चुका है super dragon spotlight event and आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कैसे आप लोग इस इवेंट को मैक्सिमाइज कर सकते हो ज्यादा ज्यादा super medals and ice cubes को इकट्ठा करने के लिए। सबसे पहले गाइस इस इवेंट का इंट्रोडक्शन आपको पता ही होगा, बट स्टिल यहाँ पे आपको सुपर ड्रैगन के साथ ये इवेंट कंप्लीट करना है। बेसिकली सुपर ड्रैगन हमारा यहाँ पर इवेंट रूप है जिसको आप अनलॉक कर सकते हो इवन आप लोग अगर टाउन हॉल 11 प्लस नहीं हो। सुपर ड्रैगन आपके टाउन हॉल के रिस्पेक्टिव वो आपका मैक्स लेवल होगा। आप अगर जैसे टाउन हॉल 9 10 पे भी हो तो भी आप इसको अनलॉक कर सकते हो एंड आपको ये स्टिल आपके आर्मी ट्रेनिंग सेक्शन में दिखेगा। इसके बाद गाइस सबसे पहले तो आप हमारे तरफ से कुछ आपको क्रिएटर्स की तरफ से फ्री में मिल रहे हैं मेडल्स, वो आपको मैंने व्हाट्सएप पे ऑलरेडी उसकी लिंक दे दी है। और भी यहाँ पे वैसी फ्री की लिंक्स वगैरह आती रहती है तो उन सबको फ्यूचर में मिस ना करने के लिए व्हाट्सएप को ज्वाइन कर लेना, लिंक व्हाट्सएप चैनल का डिस्क्रिप्शन में, तो इससे आपको कुछ फ्री के मेडल्स एंड कुछ क्यूब्स वगैरह मिल जाएंगे। अब इसके बाद आपको यहाँ पे इवेंट ट्रैक कंप्लीट करने पर भी काफी सारे ओर्स एंड यहाँ पे अपने super medals मिलेंगे। इवेंट ट्रैक कंप्लीट करने के लिए आपको चाहिए होंगे आइस क्यूब्स, तो आइस क्यूब्स को इकट्ठा करने के लिए आपको अटैक्स करने पड़ेंगे। अब अटैक्स जब आप करोगे गाइस तो आपको यहाँ पे पिछले जैसे इवेंट में बिल्डिंग के ऊपर दिखाता था भाई ये इतना इतना यहाँ पर अपने को ये करेंसी मिलेगा, एनवलप वगैरह। इस बार वैसा नहीं है, इस बार आपको एक्चुअली में स्टार्स पे मिलने वाला है जो अपना आइस क्यूब्स है। तो यहाँ पे सिंपल सा फंडा है, आपको बस अपना अटैक करते जाना है, जितने ज्यादा आप स्टार्स इकट्ठा करोगे उतने ज्यादा आपको ये मिलने वाले। आपको पर स्टार यहाँ पे 150 करंटली यहाँ पे ये मिल रहा है आइस क्यूब्स एंड ये भी धीमे धीमे इंक्रीज भी होगा फ्यूचर में। जैसे 1 स्टार करने पे 150 मिला, 2 स्टार करने पे 300 हो गया, ऐसी 3 स्टार करने पर आपका ये 450 मेडल्स आपको पर अटैक करंटली मिल रहा है। जैसे जैसे इवेंट आगे बढ़ेगा ये स्लाइटली इंक्रीज भी होगा। तो अगर आपको थोड़ी सी मेहनत कम करनी है तो आप इस इवेंट को बाद में कंप्लीट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो bonus for using super dragon मेरे को यहाँ पे जीरो मिला है क्योंकि मैंने इस अटैक में सुपर ड्रैगन यूज नहीं किए थे। तो नेक्स्ट टिप ये गाइस, आप अपनी अटैक स्ट्रेटजी में कम से कम एक सुपर ड्रैगन इंक्लूड कर सकते हो अगर सारे नहीं कर सकते। पर मैंने देखो 8 के 8 सुपर ड्रैगन लिए, एक बहुत ईजी बेस पे विदाउट यूजिंग सीसी में अटैक कर रहा हूँ। और सिंपली यहाँ पे जैसे अपने को फोर फिफ्टी अभी यहाँ पे मिल रहे हैं currently cubes for 3 starring a base, तो वो तो मिलेंगे मिलेंगे मतलब, और साथ में आपको उसके हाफ जो भी आपका यहाँ पे मिलता है आपको आइस क्यूब, उसका हाफ आपको बोनस मिलेगा। 225 यहाँ पे मिल रहा है हमको करंटली, ये भी इंक्रीज होगा साथ ही में। तो ये आपको सुपर ड्रैगन यूज करने का भाई थोड़ा फायदा मिलेगा, इससे आप जल्दी इस इवेंट ट्रैक को कंप्लीट कर सकते हो। इवेंट ट्रैक के बाद आपको बोनस ट्रैक से भी कुछ मेडल्स मिलेंगे, तो टोटल आपको यहाँ पे मिला के बोनस ट्रैक से मिलने वाले 1170 मेडल्स एंड इवेंट से आपको मिलेंगे 3150। तो as a free to play player आपको 4320 कुछ मेडल्स मिलने वाले हैं। इसके बाद गाइस आप यहाँ पे पैक्स भी ले सकते हो शॉप से, जो कि आपको इंस्टेंटली बहुत सारे मेडल्स देंगे। 1800 रुपीज में ऑलमोस्ट 6000 मेडल्स। एंड अगर आप देखो इवेंट पास है ना, इसके अंदर 5000 मेडल्स मिल रहे हैं और साथ में और भी बहुत सारे स्पेशल स्टैचू एंड अपने ओर्स वगैरह, वो सिर्फ और सिर्फ 449 रुपीज में। कहने का मतलब event pass definitely worth it है लेना। रिवॉर्ड्स अगर आप बाद में भी कलेक्ट करते हो तो चलेगा, लेकिन यहाँ पे एक पर्क है 30% ट्रेनिंग बूस्ट। इसको सबसे पहले जैसे ही अनलॉक होते हो इसको क्लेम कर लेना।
ताकि आपका जो ट्रेनिंग है भाई आर्मी का वो जल्दी हो सके, जिससे आप ज्यादा ज्यादा अटैक कर पाओगे एंड बहुत जल्दी आपका ये इवेंट कंप्लीट हो जाएगा। इसके साथ अगर आपके पास ट्रेनिंग पोर्शन है तो उसे भी आप यूज कर सकते हैं, तो फिर और चीजें स्पीड हो जाएंगी एंड ऑफकोर्स गोल्ड पास की पर के फिर तो भाई तीनों चीजें मिला के नेक्स्ट लेवल हो जाएगा। बाकी गाइस अगर आप अपने मेडल से fireball लेने का कंसिडर कर रहे हो या फिर यहाँ पे कोई भी रिवॉर्ड लेने का कंसिडर कर रहे हो, उससे पहले मैं सजेस्ट करूंगा आप इस वाले वीडियो को चेकआउट कर लेना, जहां पे हमने बात किया best way to spend your dragon medals के बारे में। तो अगर आपने इस वीडियो को चेकआउट नहीं किया तो अभी के लिए आप इस वीडियो को देखो। मैं आपसे मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए keep clashing and peace out.